नवरात्रि का पावन पर्व चल रहा है। पूरे देश में नवरात्रि की धूम है, लेकिन इस बार नवरात्रि का रंग कुछ फीका सा दिखाई दे रहा है, क्योंकि वो भीड़ नहीं है, वो जश्न नहीं है जिसमें नाच गाकर युवा उत्साह और उमंग के साथ माता की आराधना करते हैं। कोरोना ने इन सभी जश्न को अपनी चपेट में ले लिया है। कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है। कोरोना से बचने के लिए नवरात्रि की तैयारियां धूमधाम से नहीं हो रही हैं और लोग डांडिया और गरबा खेलने से परहेज कर रहे हैं। एक साथ ज़्यादा लोग इकट्ठा नहीं हो रहे, लेकिन इसी बीच मुंबई के गोरेगांव से एक अच्छी खबर सामने आई है। ये वीडियो देखकर आपका भी मन थोड़ा सा भावुक हो जाएगा। एक डॉक्टर ने मरीजों के प्रति समर्पण का जीता जागता उदाहरण यहाँ पर पेश कर दिया है। ये वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। मुंबई के गोरेगांव स्थित नेस्को कोविड सेंटर पर नवरात्रि के दिनों में गरबा खेला जा रहा है। जी हाँ, वीडियो में सिस्टर्स और डॉक्टर मरीजों के साथ गरबा खेलते नजर आ रहे हैं। ये वीडियो जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें अस्पताल के अंदर ही डॉक्टर, मरीज और नर्सिंग स्टाफ मिलकर गरबा खेल रहे हैं। कोरोना पॉजिटिव की खबर सुनते ही लोगों की हवा निकल जाती है, लेकिन इसी बीच डॉक्टर उन्हें जीने के लिए जो पॉजिटिव झप्पी दे रहे हैं वो किसी संजीवनी बूटी से कम नहीं है। वहीं दुनिया भर में कोरोना वायरस वैश्विक महामारी से अब तक संक्रमित लोगों की संख्या चार करोड़ के पार पहुंच चुकी है। अमेरिका स्थित जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी ने ये जानकारी दी है और कोविड-19 से दुनिया भर में वास्तव में संक्रमित लोगों की संख्या इससे भी कहीं अधिक होने की आशंका है, क्योंकि जांच का अभाव है और कई लोगों में संक्रमण के लक्षण नहीं हैं और कुछ सरकारों ने मामलों की सही संख्या भी छुपाई हुई है। इसलिए अब तक एक निश्चित आंकड़े कह पाना मुश्किल है, लेकिन इन सब के बीच मरीजों को पॉजिटिविटी देने के लिए डॉक्टर और नर्सिंग स्टाफ का ये काम सोशल मीडिया पर जमकर सुर्खियां बटोर रहा है।
आप देख रहे हैं Ghamasan डॉट कॉम। और भी न्यूज़ अपडेट्स पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।